राजस्थान की 25 loksabha सीटों पर Bjp एक बार फिर जीत का दावा कर रही है, लेकिन 25 loksabha सीटों पर जिस तरह से वोटिंग हुई और वोटरों की उदासीनता दिखी, उससे राजस्थान की सियासत में उलटफेर देखने को मिल रहा है। राजस्थान के 25 सीटों पर मतदान पूरी तरह से संपन्न हो चुका है, लेकिन इसके नतीजे आने में महज एक महीने से ऊपर का समय बचा है। ऐसे में राजस्थान के राजनीतिक विशेषज्ञ आंकड़ों का विश्लेषण कर रहे हैं। वहीं phalodi satta bazaar के गणित में भी बड़ा उलटफेर देखने को मिल रहा है। राजस्थान में चुनाव संपन्न होते ही phalodi satta bazaar काफी एक्टिव हो गया है, जहां उम्मीदवारों के जीत और हार के फैसले किए जाते हैं। वहीं राजस्थान के छह loksabha सीटों पर बड़ा उलटफेर देखने को मिल रहा है, जिससे शायद Bjp की धड़कनें लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। phalodi satta bazaar के नए भाव में के मुताबिक दौसा सीट, करौली धौलपुर, सीकर, झुंझुनू, चूरू और नागौर loksabha सीट पर जबरदस्त उलटफेर देखने को मिल रहा है। अब बात करें इन सीटों पर phalodi satta bazaar के द्वारा लगाए गए भाव की, तो नागौर loksabha सीट पर phalodi satta bazaar ने Bjp के उम्मीदवार ज्योति मिर्धा पर एक पॉइंट पच्चीस रुपए, जबकि इंडिया गठबंधन प्रत्याशी हनुमान बेनीवाल पर 60 से 70 पैसे का भाव लगाया है, यानी यहाँ हनुमान बेनीवाल का पलड़ा भारी नजर आ रहा है। तो वहीं दौसा loksabha सीट की बात करें तो यहाँ पर भाजपा के उम्मीदवार कन्हैयालाल मीणा का भाव एक पॉइंट तीस रुपए है, वहीं congress प्रत्याशी मुरारीलाल मीणा का भाव 60 से 70 पैसे है, यानी मुरारीलाल मीणा आगे चल रहे हैं। करौली धौलपुर सीट पर भी Bjp प्रत्याशी इंदु देवी जाटव का भाव एक पॉइंट पचास रुपए है, जबकि congress उम्मीदवार भजनलाल जाटव का भाव 40 से 50 पैसे, यानी दोनों के बीच बड़ा अंतर दिख रहा है, जहां यहां भी congress आगे चल रही है। सीकर loksabha सीट की बात करें तो Bjp के लिए काफी अहम है। यहाँ दो बार से लगातार सांसद Bjp प्रत्याशी सुबेदानंद सरस्वती का भाव एक पॉइंट पचास रुपए है, जबकि congress समर्थित सीपीआई उम्मीदवार अमराराम गोदारा का भाव 40 से 50 पैसे बताया जा रहा है, यानी अमराराम का पलड़ा यहाँ पर भारी नजर आ रहा है। झुंझुनू loksabha सीट की बात करें तो यहाँ पर Bjp के प्रत्याशी सुप्रन चौधरी का भाव एक पॉइंट तीस रुपए है, वहीं congress प्रत्याशी ब्रजेंद्र ओला का भाव 50 से 60 पैसे है। यहाँ भी Bjp की चिंताएं लगातार बढ़ रही है। चूरू loksabha सीट पर राजस्थान सबसे बड़ी हॉट सीट बनी हुई है, जब यहाँ से राहुल कस्वां congress की ओर चुनावी मैदान में है। इस सीट पर पार्टी के तौर पर Bjp का गढ़ माना जाता है, लेकिन Bjp से हमेशा कस्वां परिवार जीतता नजर आ रहा है। लेकिन phalodi satta bazaar इस बार congress के फेवर में है, जहां Bjp के उम्मीदवार देवेंद्र झाझड़िया का भाव एक पॉइंट पच्चीस रुपए है, तो वहीं राहुल कस्वां का भाव 60 से 70 पैसे है, यानी राहुल कस्वां का पलड़ा यहां पर भारी है। तो ये थे phalodi satta bazaar के आंकड़े सभी को चौंका रहे हैं, लेकिन चुनाव में जनता का फैसला सर्वोपरि होता है। जनता ने अपने फैसले ईवीएम में कैद कर दिए, जिसका परिणाम 4 जून को जारी होगा। ऐसी और loksabha चुनाव से जुड़ी खबरें देखने के लिए लगातार बने रहिए हमारे साथ The Nagari News के साथ में दीपेंद्र कुमार।